अध्याय तेईस पॉलुस ने महासभा की ओर टक्टकी लगा कर देखा और कहा हनन या महायाजक ने उनको जो उसके पास खड़े थे उसके मूँ पर थपड मारने की आग्या दी तब पॉलुस ने उससे कहा हे चूना फिरी हुई भीत परमेश्वर तुझे मारेगा तू द्यवस्था के अनुसार मेरा नयाय करने को बैठा है और फिर क्या द्यवस्था के विरुद्ध मुझे मारने की आग्या देता है जो पास खड़े थे उन्होंने कहा क्या तू परमेश्वर के माहायाजक को बुरा कहता है पॉलुस ने कहा हे भाईयों मैं नहीं जानता था कि ये माहायाजक है क्योंकि लिखा है कि अपने लोगों के प्रधान को बुरा ना कहे तब पॉलुस ने ये जानकर कि कितने सदूकी और कितने फरीसी है सभा में पुकार कर कहा है भाईयों मैं फरीसी और फरीसियों के वंच का मरे हुँ की आशा और पुनरुद्थान के विशए में मेरा मुकदमा हो रहा है जब उसने ये बात कही तो फरीसियों और सदूकियों में जगड़ा होने लगा और सभा में फूट पड़ गई क्योंकि सदूकी तो ये कहते हैं कि ना पुनारुथान है ना स्वर्ग दूट और ना आत्मा है परन्तु फरीसी दोनों मानते हैं तब बड़ा हल्ला मचा और कितने शास्त्री जो फरीसीों के दलके थे उठकर यू कहकर जगडने लगे कि हम इस मनुष्य में कुछ बुराई नहीं पाते और यदि कोई आत्मा ये स्वर्ग दूट उससे बोला है तो फिर क्या जब बहुत जगडा हुआ तो पल्टन के सरदार ने इस दरसे कि वो पॉलुस के टुकडे टुकडे ना कर डालें पल्टन को आगया दी कि उतर कर उसको उनके बीच में से बर्बस निकालो और गड़ में ले आओ उसी रात प्रभू ने उसके पास आखड़े होकर कहा जब दिन हुआ तो यहूदियों ने एका किया और शपत खाई के जब तक हम पॉलुस को मार ना डालें तब तक खाएं या पियें तो हम पर धिकार जिन्होंने आपस में ये शपत खाई थी वे चालिश जनों के उपर थे उन्होंने महायाजकों और पुर्णियों के पास आकर कहा हमने ये ठाना है कि जब तक हम पॉलुस को मार ना डालें तब तक यदि कुछ चकहे भी तो हम पर धिकार पर धिकार है इसलिए अब बहासबा समेत पल्टन के सदार को समझाओ कि उसे तुम्हारे पास ले आए मानो कि तुम उसके विशे में और भी ठीक जाच करना चाहते हो और हम उसके पहुचने से पहले ही उसे मार डालने के लिए तयार रहेंगे और पॉलुस के भांजे ने सुना कि वे उसकी घात में हैं तो गड़ में जाकर पॉलुस को संदेश दिया पॉलुस ने सुबेदारों में से एक को अपने पास बुला कर कहा इस जवान को पल्टन के सरदार के पास ले जाओ ये उससे कुछ कहना चाहता है सो उसने उसको पल्टन के सरदार के पास ले जाकर कहा पॉलुस बंदुए ने मुझे बुला कर बिंती की कि ये जवान पल्टन के सरदार से कुछ कहना चाहता है उसे उसके पास ले जा पल्टन के सरदार ने उसका हाथ पकड़ कर और अलग ले जाकर पूछा मुझसे क्या कहना चाहता है उसने कहा यहूदियों ने एका किया है कि तुझसे बिंती करे कि कल पॉलुस को महा सभा में लाए मानो तुआ ठीक से उसकी जांच करना चाहता है परन्तु उनकी मत मानना तब पल्टन के सरदार ने जवान को ये आग्या देकर विदा किया कि किसी से ना कहना कि तूने मुझको ये बातें बताई हैं और दो सुविदारों को बुला कर कहा उसने इस प्रकार की चिठी भी लिखी महा प्रतापी फैलिक्स हाकिम को क्लाओदियस लूसियास का नमश्कार इस मनिश्यों को यहुदियों ने पकाड़ कर मार डालना चाहा परन्तु जब मैंने जाना कि रोमी है तो पल्टन लेकर छोड़ा लाया और मैं जानना चाहता था कि वे उस पर किस करण दोश लगाते हैं इसलिए उसे उनकी महा सवा में ले गया तब मैंने जान लिया कि वे अपनी विवस्था के विवादों के विशे में उस पर दोश लगाते हैं परन्तु मार डाले जाने या बांधे जाने के योग्ये उसमें कोई दोश नहीं और जब मुझे बताया गया कि वे इस मनिश्य की घात में लगे हैं तो मैंने तुरंट उसको तेरे पास भेज दिया और मुद्धियों को भी आज्या दी कि तेरे सामने उस पर नलिश करें सो जैसे सिपाहियों को आज्या दी गई थी वैसे ही पॉलुस को लेकर रातो रात अन्ति पत्रिस में लाएं दूसरे दिनवे सवारों को उसके साथ जाने के लिए छोड़ कर आप घर को लोटे उन्होंने केसरिया में पहुँचकर हाकिम को चिठी दी और पॉलुस को भी उसके सामने खड़ा किया उसने पढ़कर पूछा यह किस देश का है और जब जान लिया कि किलकिया का है तो उससे कहा जब तेरे मुद्दई भी आएंगे तो मैं तेरा मुकदमा करूँगा और उसने उसे हेरो देश के किले में पहरे में रखने की आग्या दी झाल